गल्वान जड़त के 22 दिन के बाद लद्दाक के हालात में सुधार नजर आने लगा है चीन और भारत की सेनाय टकराव वाले पॉइंट पर पीछे हटने को राजी हो गई है होट स्प्रिंग और गोगरा इलाके में भी सेनाय पीछे हट रही है और यह प्रक्रिया कुछ दिनो में पूरी हो जाएगी सुत्रों के मुताबिक चीन ने इस पॉइंट पर रविवार से अपने धाचे गिराने भी शुरू करती है तनाव कम करने पर जो सहमती बनी है उसके मुताबिक दोनों सेनाय तकराव वाले पॉइंट से एक से डेड़ किलोमीटर पीछे हटेंगी यह प्रक्रिया पूरी होने तक दोनों देशों के बीच बात्चीत चारी रहे की चीन ने सेना पीछे खीचने का कदम परधान मंतिर नरींद्र मोदी के लदाग दोरे के दो दिन के बाद रविवार को उठाया इसी दिन रास्ते सुरक्षा सलाहकार अजीत धोबाल की चीन के विदेश मंतरी वांगी से वीडियो कॉल पर दो घंटे चर्चा की बादचीत के कुछ ही घंटे के बाद चीन ने सेना वापस बुलाने का फैसला लिया भारत और चीन के बीच पॉइंट पीपी 14, पीपी 15, होट स्प्रिंग्स और फिंगर एरिया में भी विवाद है इन इलाकों से भी सैनिक पीछे हटने शुरू हो गए है बोर्डर पर शांती रखने और रिष्टों को आगे भडाने के लिए दोनों देशों को आपस में ताल मेल रखना चाहिए अगर विचार मेल नहीं खाएं तो विवाद खड़ा नहीं करना चाहिए एल एसी पर सेना हटाने और डी एस्कलेशन की प्रोसेस जल्द से जल्द पूरी की जाए यह काम फेजवाइस किया जाए दोनों देश एल एसी का सम्मान करे और एक तरफा कदम नहीं उठाए बाविश्य में सीमा पर माहोल बिगाडने वाली घटनाय रोकने के लिए मिलकर काम करे एन एस ए धोबाल और चीन के विदेश मंतरी आगे भी बादचीत जारी रखेंगे ताकि दोनों देशों के समझोतों के मुदाविक सीमा पर शान्ती रहे और प्रोटोकोल बना रहे गलवान के जड़ब के 20 दिन के बाद चीन लाइन ओफ एक्ट्वल कंट्रोल पर 2 किलोमेटर पीछे हट गया है ऐसे ही लेटेश को बरेपाने के लिए बैल इकन को फ्लिक कर हमारी चैनल को लाइफ शेर और सब्सक्राइब करें घन्ने वाल झाल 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 झाल